Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर ट्वेल्व विज्ञान सब्जेक्ट की है बेटा 7th class के बच्चों के लिए ग्यारह तारीख की, ठीक है, जिसमें हमारा टॉपिक जो रहेगा वो है मृतजीवी, ठीक है, क्योंकि पादपों में पोषण चैप्टर चला हुआ है बेटा, उसी में आज हमारा टॉपिक है मृतजीवी कौन से होते हैं। तो हमने कई बार वर्षों के दिनों में, वर्षा के दिनों में वृक्षों की सड़ी गली टूटी टहनियों अथवा तने व छाल पर छाते के समान संरचनाओं के गुच्छे देखे होंगे। यह सब अपने जीवन यापन हेतु पोषक तत्व वृक्षों की सड़ी गली टहनियों से प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो देखो बेटा, हमने कई बार देखा है कि वृक्षों के मतलब कि वर्षा के दिनों में वृक्षों की सड़ी गली टूटी टहनियाँ होती है, तने छाल छाते समान संरचनाएं क्या होती है, गुच्छे में देखते हैं हम। ये सब क्या करती है, अपने जीवन यापन हेतु पोषक तत्व वृक्षों की इन सभी चीज़ों से प्राप्त करती है, ठीक है। इस प्रकार की पोषण प्रणाली देखो जैसे ये रही, ठीक है, और ये क्या करते हैं, गली सड़ी टहनियाँ होती हैं जो पौधों की, उनसे प्राप्त करते हैं। तो इस प्रकार की पोषण प्रणाली जिसमें जीव किसी मृत या विघटित जैविक पदार्थों से, जैसे कि बेटा देखो कई बार तुम देखते होंगे सड़क के किनारे कोई डॉगी होता है, वो सड़क पर क्या होता है मर जाता है, तो उसको साइड में डाल देते हैं तो बहुत ज़्यादा स्मेल आती है। वो क्यों आती है? क्योंकि वो गल सड़ रहा होता है, और गल सड़ने का कारण क्या है कि उसको कौन खा रहे होते हैं, मृत जीवी, ठीक है, जो मरे हुए जीवों का पोषण लेते हैं, मतलब कि भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं गला सड़ा कर, ठीक है। मृतजीवी पोषण प्रणाली कहलाती है वह विधि जिसमें मृत विघटित जैविक पदार्थों को पोषक तत्व के रूप में प्राप्त करते हैं कुछ जीव, और मृतजीवी पोषण प्रणाली का उपयोग करने वाले जीव मृतजीवी कहलाते हैं, ठीक है। प्रक्रिया तो मृतजीवी पोषण प्रणाली कहलाती है, और वो जीव जो करते हैं इसका प्रयोग वो मृतजीवी कहलाते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए बेटा जैसे कवक हो गई, छत्रक हो गई, ब्रेड पर उगती कवक और यीस्ट हो गई, ठीक है। जैसे गले वृक्ष गले वृक्ष पर उगा छत्रक, ये छत्रक है बेटा, ठीक है, जिनको आप मशरूम वगैरह बोल देते हो, ऐसे ही आकार की होती है, कुछ खाने की होती है कुछ नहीं, ठीक है। तो ये क्या है, छत्रक बोलते हैं इनको। और बाकी एग्जाम्पल कौन से हैं बेटा इसी मृतजीवी के, कवक हो गए, छत्रक हो गए, ब्रेड पर जो उग जाती है बेटा वो भी कवक होती है, ठीक है, और यीस्ट ये भी कवक है। अब देखो कवक अचार, चमड़े, कपड़े और अन्य पदार्थों पर उगते हैं। आपने देखा होगा अचार के ऊपर भी कई बार, चमड़े के ऊपर गीले हो जाते जब, कपड़ों में भी देखा होगा कई बार, और अन्य पदार्थों पर भी। कवकों की वृद्धि के लिए वर्षा ऋतु सबसे अच्छी परिस्थितियां प्रदान करती है, तभी वह उस समय पर ज़्यादा होती है। क्यों? सामान्यतः कवक के बीजाणु वायु में उपस्थित होते हैं, ठीक है। जब वे किसी ऐसे जीव पदार्थ जैव पदार्थ वह उत्पाद पर बैठते हैं जो नम होते हैं और उष्ण होते हैं, मतलब उसके अंदर क्या होती है, नमी होती है और उष्ण भी होते हैं, गर्मी भी होती है उसमें, तो वे अंकुरित होकर नए कवक को जन्म दे देते हैं, ठीक है। जैसे हमारे शूज़ पर बैठ जाते हैं बेटा, बैग पर बैठ जाते हैं चमड़ों के गर्मियों में, ठीक है, ह्यूम-, हुम्मस में एक तरीके से कह सकते हो आप। और वहाँ पर नमी भी होती है, बारिश के दिनों में ही ये दोनों चीज़ें मिल सकती हैं कि बहुत ज़्यादा घम गम का भी होता है और क्या होता है, नमी भी होती है, ठीक है। तो तभी सबसे ज़्यादा चीज़ें खराब होती है हमारी। कवक हमारे लिए उपयोगी भी है। अब तो हमने नुकसान बात की थी बेटा, उदाहरण दे छत्रक को सब्जी के रूप में खाया जाता है, ठीक है, मशरूम जिसको बोलते हो। जबकि यीस्ट का प्रयोग अल्कोहल बनाने के लिए किया जाता है, जबकि आप सिरका वगैरह यूज करते हो बेटा, ये सब भी, और अल्कोहल बनाने, शराब वगैरह बनाने के लिए भी। और कुछ कवक जैसे कि पेनिसिलिन का उपयोग एंटीबायोटिक पेनिसिलिन नामक औषधि बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो एक कवक का बेटा पेनिसिलिन के रूप में प्रयोग किया जाता है, जो कि एक एंटीबायोटिक पेनिसिलिन नामक औषधि है। कुछ कवक पादपों और जंतुओं और मनुष्य में रोग उत्पन्न करते हैं। मनुष्य में दाद नामक त्वचा का रोग कवक के कारण ही होता है। याद रखना, जो दाद नामक रोग होता है वो कवक के कारण होता है, ठीक है। अब गतिविधि जानते हैं बेटा, देखो ये आपको ग्रीन ग्रीन जो दिख रही हैं ये क्या है, कवक, ठीक है। ब्रेड का एक टुकड़ा लेकर इसे जल में भिगो लें। इसके किसी नम व उष्ण स्थान पर दो तीन दिन के लिए रख दीजिए अथवा उस समय तक रखा रहने दीजिए जब तक कि उस पर रोई जैसी संरचना ना दिखाई देने लगे। ये रोई जैसी संरचना ही कवक कहलाती है। ये रोई जैसी संरचना बेटा जो ये ग्रीन आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो बेटा, कुछ जीव ऐसे दूसरे के साथ रहते हैं, एक दूसरे के साथ रहते हैं तथा अपना आवास और पोषण तत्व एक दूसरे के साथ बांटते हैं। इनको क्या बोलते हैं, सहजीवी संबंध। मतलब वो क्या करते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, तो सह, ठीक है। और जीवी संबंध मतलब एक संबंध क्रिएट करते हैं। तो देखो उदाहरण तक कुछ कवक वृक्षों की जड़ों में रहते हैं। वृक्ष क्या करते हैं, कवक को पोषण प्रदान करते हैं। वृक्ष क्या बनाते हैं बेटा, भोजन, और कवक भोजन नहीं बनाता तो ये क्या करता है, ये पौधे से ग्रहण, ग्रहण कर लेता है। अब बदले में उन्हें जल और पोषकों की अवशोषण में सहायता मिलती है। तो कवक भी कुछ करेगा उसके फेवर में, तो वो क्या करता है, जड़ों में से क्या करता है, जल और पोषक तत्वों को पेड़ों की पत्तियों तक पहुंचाने का कार्य करता है। तो दोनों एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, इसी को बोलते हैं सहजीवी संबंध। लाइकेन कहे जाने वाले कुछ जीवों में दो भागीदार होते हैं, इनमें से एक होता है शैवाल और दूसरा होता है कवक। आपने लाइकेन नामक पौधा सुना होगा, नहीं सुना तो बेटा आप सुन लो। उसके दो भाग होते हैं, एक शैवाल होता है उसमें, एक दूसरा कवक होता है। शैवाल में क्या होती है, क्लोरोफिल होती है, तो क्या करेगा वो अपना भोजन बना लेगा, जबकि कवक में क्लोरोफिल नहीं होती। कवक शैवाल को रहने का स्थान दे देता है जल पोषक तथा क्या नाम है, तत्व, पोषक तत्व उपलब्ध करा देता है और बदले में शैवाल प्रकाश संश्लेषण द्वारा संश्लेषित खाद्य कवक को देता है पदार्थ, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे की हेल्प करते हैं। अब क्वेश्चन आंसर करते हैं बेटा। डैश व डैश कवक हमारे लिए उपयोगी है, तो कौन कौन से बेटा? यीस्ट, ठीक है, और दूसरा क्या हो गया बेटा? छत्रक, आप ये लिख सकते हो। इसके अलावा भी कुछ चाहो तो लिख देना। अब बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? चमड़े की वस्तुएं जो लंबे समय तक गर्म और नरम मौसम में छोड़ी जाती हैं वे कवक, ठीक है, कवक के कारण खराब हो जाती हैं। अब लाइकेन में क्लोरोफिल युक्त भागीदार कौन होता है? क्लोरोफिल कौन से वाले भागीदार के अंदर होता है? शैवाल के, ठीक है, नहीं तो हम दूसरा भी लिख देते। अब सहजीवी संबंध से आप क्या समझते हैं और एक उदाहरण के साथ समझाइए। तो देखो बेटा, सहजीवी संबंध क्या कहोगे? एक कुछ ऐसे जीव एक साथ रहते हैं, अपना आवास और पोषक तत्व एक दूसरे के साथ बांटते हैं, इसे सहजीवी संबंध कहते हैं। उदाहरण के लिए आप ये लिख दोगे। तो ये आपकी थी बेटा आज की साइंस की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ अच्छे से समझ आ गई होगी। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में बेटा इतने ही। अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.